अ, मेरा क्वेश्चन है सर, 5 December को जब गहलोत ने भाजपा द्वारा अपनी सरकार गिराए जाने की अ, उस पर बात पर आशंका व्यक्त की थी, तो क्या इसका क्या आधार था और क्या सचमुच इसमें कोई इंटेलिजेंस इनपुट था या फिर राजनीतिक नियुक्तियों, मंत्रिमंडल फेरबदल के माध्यम से पायलट के लोगों, पायलट कैंप के लोगों की ताजपोशी को रोकने के लिए किया गया था?
इस सवाल का आधा उत्तर मैं दूंगा, आधा उत्तर मैं मेरी सीनियर कुलीग आदित्य से कहूँगा कि वो शुरू करें।
सर आप ही बता ज़्यादा अच्छे से उस पर लाइट डाल पाएंगे, क्योंकि आप जो समझाएंगे वो ही ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा।
The boss is always right. <laughs> नहीं, you are a brilliant person. आपसे बात हुई मेरी, तो उसका जो आपने कहा अभी इंटेलिजेंस इनपुट था या क्या था, तो इसके दो कारण हैं जिनसे हम कह सकते हैं कोइंसिडेंस भी हो। नंबर वन, ये फैक्ट है कि जिस दिन गहलोत ने बयान दिया कि मेरी सरकार को खतरा है, उससे एक दो दिन पहले उनको आला कमान से बाकायदा फॉर्मली मैसेज आ गया था कि ये तारीखें तय हुई हैं पीसीसी पुनर्गठन की और पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स की। वन। सेकंड ये है कि बहुत संभव है, क्योंकि अशोक गहलोत बहुत ज़्यादा चौकन्ने और उनका जो फीडबैक सिस्टम है गजब है। कई दफ़ा मुझे लगता है कभी-कभी कि एक होम सेक्रेटरी के नाते काम करते हैं क्राइसिस में, वो total law and order, total input, intelligence सब उसके कंट्रोल में रहती हैं उनके टोटल जो है। तो मैंने सुना था कि उनको ये इनपुट गया है कि पांच निर्दलीय विधायकों से दिल्ली वालों ने किन्हीं लोगों ने बात की है, दो और से बात की है, ये सुना उस समय जो है। हो सकता है इसके अलावा भी कोई इनपुट उनको उनकी किसी ब्रिलियंट एजेंसी ने दिया हो, तो ये बहुत संभव है कि दोनों घटनाएं एक साथ कोइंसाइड कर गई हों। एक तो ठीक है पायलट कैंप के लोग अगर रुकते हैं, डिले होता है तो ठीक है ना यार, एक ह्यूमन नेचर है, हर आदमी कहता है कि वो मृग मारीचिका वही दुविधा कि ठीक है इस बहाने से टलता है तो टले थोड़ा सा। और दूसरा एक्चुअल में भी हो सकता है कि सीरियस थ्रेट आई हो, सीरियस इन्फॉर्मेशन आया हो, सीरियस इनपुट आया हो, सीरियस फीडबैक आया हो। और ये गहलोत की रेपुटेशन है कि मीडिया में बहुत सोच समझ के बोलते हैं और आम तौर पे हमें यकीन करना चाहिए कि वास्तव में ऐसा इनपुट आया होगा, और अगर नहीं भी आए एक पल के लिए तो कोइंसिडेंस हो गया, तो कोई ख़ास इससे फ़र्क नहीं पड़ा, आप ये मानिए। और ये हुआ जो है।
सर इसी से जुड़ा हुआ सवाल है।